हेलो बच्चों, मैं पूजा चौधरी आज की कक्षा में आप सबका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम कक्षा 10 के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत राजनीति विज्ञान को पढ़ रहे हैं, जिसमें कि हम आज हमारे चौथे अध्याय को प्रारंभ करने जा रहे हैं और इसका नाम है जाति, धर्म और लैंगिक मसले। और इस अध्याय चार के भाग एक को आज हम प्रारंभ करेंगे, जिसका नाम है सामाजिक असमानताएं और उसके अंतर्गत हम लैंगिक मसलों की बात करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं अध्याय चार का भाग एक। बच्चों, हम समाज के अंतर्गत रहते हैं, हम सभी सामाजिक प्राणी हैं और समाज के अंतर्गत रहते हुए हम सामाजिक संबंधों की बात करते हैं और सामाजिक संबंधों की बात करते हुए हम कहेंगे कि सभी मनुष्य समान नहीं होते, अर्थात सभी मनुष्य एक दूसरे से अलग होते हैं। समाज में सामाजिक विविधताएं पाई जाती हैं, राज्य में भी सामाजिक विविधताएं पाई जाती हैं और प्रत्येक देश में भी सामाजिक विविधताएं पाई जाती हैं, अर्थात विविधताओं से भरा हुआ यह विश्व है। इन्हीं विविधताओं के आधार पर हमने बात की थी कि लोकतंत्र में विविधताओं की आवाज़ को और भी ज़्यादा उठाया जाता है, क्योंकि इसमें जनता का कल्याण सर्वोपरि होता है। लेकिन यह विविधताएं आगे चलकर यह अंतर जो है वह विभाजन के रूप में भी दिखाई देते हैं, यानी समाज में भेदभाव के कारण भी बन सकते हैं और इस प्रकार से समाज में एक खाई का निर्माण भी हो सकता है। तो इस प्रकार से यह अंतर जो है, यह जो अलग-अलग विविधताएं हैं वह आगे चलकर भेदभाव भी उत्पन्न कर सकती हैं, विषमताएं और असमानताएं भी उत्पन्न कर सकती हैं और उसी को हम इस अध्याय में पढ़ने वाले हैं। यह विषमताएं भारत में मुख्यतः तीन आधारों पर देखने को मिलती हैं, जिसमें कि हम लिंग के आधार पर असमानता की बात कर सकते हैं, हम धर्म के आधार पर असमानता या विषमताओं की बात कर सकते हैं और हम जाति के आधार पर भी सामाजिक असमानता या विषमता का उदाहरण भारत में देखते हैं। तो इस प्रकार से भारत देश में यह तीन प्रकार की जो असमानताएं हैं मुख्य रूप से पाई जाती हैं और इन तीन आधारों पर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से अलग पहचाना जाता है। लेकिन कई सारे उदाहरणों में हम देखते हैं कि यह उदाहरण जो है, यह जो स्वरूप है सामाजिक असमानता के, वे अच्छे उदाहरण पेश नहीं करते और इस कारण समाज में भेदभाव भी किया जाता है, चाहे वह लिंग के आधार पर भेदभाव किया जा रहा हो या धर्म के आधार पर किया जा रहा हो या जाति के आधार पर किया जा रहा हो। इस प्रकार से इन तीनों आधारों पर समाज में भेदभाव देखने को मिलता है, जो कि हमारे देश के लिए एक चिंताजनक स्थिति हो सकती है। इस प्रकार से आज हम इस सामाजिक असमानता के पहले स्वरूप की बात करेंगे, हम लैंगिक असमानता के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो क्या है लैंगिक मसले, क्या है लैंगिक असमानता? तो लिंग के आधार पर भारत में असमानता देखने को मिलती है, यानी कि मनुष्य पैदा होने के स्थान पर तो समान है, सभी मनुष्य समान हैं, लेकिन हमारे समाज में लिंग के आधार पर विभाजन पाया जाता है, यानी स्त्री और पुरुष को समान नहीं समझा जाता और यही चीज़ क्या कहलाती है, लिंग के आधार पर असमानता कहलाती है। यानी कि स्त्री और पुरुष की भूमिकाओं में भी अंतर है, उनके कर्तव्यों में भी अंतर है, उनके अधिकारों में भी अंतर है और इस आधार पर, लिंग के आधार पर हम हमारे समाज में भेदभाव देखते हैं और यही लैंगिक असमानता कहलाती है। और यह प्राचीन समय में, मध्यकाल में और आधुनिक समय में भी परिवर्तित हुई है। अलग-अलग काल, कालों में हमने लैंगिक असमानता के अलग-अलग रूप भी देखे हैं। तो आइए जानते हैं लैंगिक मसले क्या हैं, लैंगिक असमानता क्या है। सबसे पहले हम कहेंगे प्रत्येक समाज में, राज्य में व देश में सामाजिक विविधताएं पाई जाती हैं, यानी कि समाज में बहुत सारी विविधताएं देखने को मिलती हैं। चाहे वह समाज हो, चाहे वह राज्य हो या देश हो, सभी में सामाजिक विविधताएं हैं, बहुत सारे सामाजिक अंतर देखने को मिलते हैं, जिसकी बात हमने पिछले अध्याय में भी की थी, जैसे कि प्रजाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, लिंग के आधार पर या भाषा के आधार पर। इन सभी आधारों पर और इनसे भी कई ज़्यादा आधारों पर हमें समाज में, देश में और राज्यों में विविधताएं देखने को मिलती हैं। यह सामाजिक विविधता लोकतंत्र के लिए कोई खतरा उत्पन्न करे ऐसा आवश्यक नहीं है। यानी कि हम हमारे भारत में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था देखते हैं और यहाँ पर हम ये कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि सामाजिक विविधताएं जो हैं वह हमारे लिए, हमारे लोकतंत्र के लिए कोई खतरा बन रही हैं, लेकिन इसके कई सारे परिणाम जो हैं नकारात्मक भी होते हैं। तो इस प्रकार से यह हमेशा एक खतरा बनी है ऐसा नहीं है, बल्कि कई सारे इसके अच्छे परिणाम भी देखने को मिलते हैं, लेकिन इसके नकारात्मक परिणाम भी होते हैं। राजनीति में सामाजिक असमानताओं की अभिव्यक्ति एक सामान्य बात है। यदि हम बात करें राजनीतिक क्षेत्र की, तो यहाँ पर भी इस सामाजिक असमानता को प्रस्तुत किया जाता है, उसकी अभिव्यक्ति की जाती है। कई बार यह अभिव्यक्ति लोकतंत्र के लिए लाभकर होती है, क्योंकि लोकतंत्र में जनता सर्वोपरि है, तो यह अभिव्यक्ति होना स्वाभाविक है कि समाज असमान है, समाज में असमानता पाई जाती है। लेकिन कई बार यह लाभकर होती है, लेकिन कई बार इसके परिणाम जो हैं वह नुकसानदेह भी हो सकते हैं। तो इस प्रकार से समाज में असमानता तो पाई जाती है और भारत में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में इस प्रकार की असमानता राजनीतिक क्षेत्र में अभिव्यक्त भी की जाती है, लेकिन इस अभिव्यक्ति के परिणाम कई बार सकारात्मक होते हैं और कई बार नकारात्मक होते हैं।
भारत में यदि देखा जाए तो कितनी प्रकार की असमानता है, तो बहुत सारी असमानताएं बहुत सारे स्तरों पर हमने देखने को मिलती हैं, बहुत सारे क्षेत्रों में अलग-अलग प्रकार की असमानताएं हमें देखने को मिलती हैं। लेकिन यदि मुख्य असमानताओं की बात करें तो वह तीन प्रकार की असमानताएं हमें भारत में, हमारे देश में देखने को मिलती हैं। कौन-कौन सी हैं? तो हम कहेंगे तीन प्रकार की सामाजिक असमानताओं में मुख्यतः है लिंग के आधार पर पाई जाने वाली असमानता, फिर धार्मिक आधार पर सामाजिक असमानता भी हमारे भारत में पाई जाती है, और तीसरी जो मुख्य सामाजिक असमानता है वह जाति के आधार पर हमें भारत में देखने को मिलती है। तो इस प्रकार से भारत में मुख्यतः तीन प्रकार की सामाजिक असमानता है। पहली लिंग के आधार पर, दूसरी धर्म के आधार पर और तीसरी जाति के आधार पर सामाजिक असमानता। ये असमानताएं किस तरह राजनीति में अभिव्यक्त होती हैं और इन असमानताओं पर आधारित अलग-अलग अभिव्यक्तियां लोकतंत्र के लिए किस प्रकार के परिणाम देती हैं, अर्थात लाभकर होती हैं या नुकसानदेह। तो हम कहेंगे यह राजनीति में भी अभिव्यक्त होती हैं कि हाँ, हमारे भारत में लिंग के आधार पर स्त्री और पुरुष अलग-अलग हैं, उनको अलग-अलग अधिकार दिए गए हैं, इसकी भी अभिव्यक्ति होती है। साथ ही साथ धर्म के आधार पर भी हम राजनीतिक रूप से अभिव्यक्ति देखते हैं और जाति के आधार पर भी हम देखते हैं कि राजनीतिक क्षेत्र में अभिव्यक्ति होती है। लेकिन यह अभिव्यक्ति जो है यह दोनों प्रकार के परिणाम दे सकती है, चाहे वह सकारात्मक हो या नकारात्मक। सामाजिक असमानता की यदि हम बात करें तो सामाजिक असमानता का अर्थ यही है कि समाज में असमानता व्याप्त हो जाना, किसी समाज में विभिन्न सामाजिक क्षेत्रों अथवा श्रेणियों से संबंधित लोगों हेतु सामाजिक संसाधनों तक जो पहुंच है उसके संदर्भ में विद्यमान अवसरों की असमानता को सामाजिक असमानता कहा जाता है, या भेदभाव को भी सामाजिक असमानता के रूप में बताया जाता है। यानी कि जो दो वर्ग हैं या दो खेमे हैं उनके बीच में, या दो से अधिक खेमे हैं उनके बीच में अवसर जो है वह बराबर नहीं है, उनको बराबर अवसर नहीं मिल रहे हैं कि वह अपनी प्रगति के मार्ग पर आगे बढ़ सकें। तो अवसरों की असमानता इसके अंतर्गत आती है और फिर भेदभाव भी सामाजिक असमानता के अंतर्गत आता है। तो सामाजिक असमानता में कोई भी जो दो व्यक्ति हैं, दो से अधिक व्यक्ति हैं, समूह है, समुदाय है, उनके बीच में अवसरों की असमानता देखने को मिलती है। असमानता के रूप में हम इसको वर्णित कर सकते हैं। सामाजिक संसाधनों में कौन-कौन से संसाधन आते हैं? तो सामाजिक संसाधनों में आर्थिक संसाधन आते हैं, सांस्कृतिक संसाधन आते हैं और सामाजिक पूंजियां भी आती हैं। तो इन सभी में यदि हम अवसरों की असमानता देखते हैं तो वही सामाजिक असमानता कहलाती है।
यदि सामाजिक असमानता की बात की जाए तो सामाजिक असमानता लोगों के मध्य जन्मजात अथवा प्राकृतिक विभिन्नताओं का परिणाम नहीं है। यानी कि समाज में जो असमानता पाई जा रही है, जो दो वर्गों के मध्य, दो समुदायों के मध्य, दो समूहों के मध्य या दो से अधिक वर्गों समुदायों के मध्य जो असमानता हमें देखने को मिलती है वह प्राकृतिक नहीं है, वह जन्मजात नहीं है। और इसका कारण क्या है? इसका कारण यही है कि यह असमानता जन्म के बाद बना दी गई है, यानी कि यह हम सभी की मानसिकता का परिणाम है कि समाज में यह अंतर देखने को मिलता है, यह असमानता देखने को मिलती है। यानी कि इस प्रकार की मानसिकता हमारे मस्तिष्क में डाली गई है, ना कि यह जन्मजात या प्राकृतिक थी। तो सामाजिक असमानता लोगों के मध्य जन्मजात अथवा प्राकृतिक विभिन्नताओं का परिणाम नहीं होती, यह पहले से जन्म के आधार पर नहीं पाई जाती है, बल्कि यह हमें सिखाई जाती है, यह हमें समझाई जाती है हमारे अपने समाज के द्वारा। तो इस प्रकार से सामाजिक असमानता जो है समाज के द्वारा हमारे मस्तिष्क में पोषित की जाती है, बल्कि यह जन्मजात नहीं होती। तो इस प्रकार से सामाजिक असमानता उस समाज द्वारा उत्पादित है जिसमें कि हम रहते हैं। यह सामाजिक स्तरीकरण का मार्ग भी प्रशस्त करती है, यानी कि समाज में जो असमानता पाई जाती है वह आगे चलकर समाज में स्तरीकरण का निर्माण करती है। यानी कि कुछ व्यक्ति जो हैं वह ऊंचे स्तर पर हैं और कुछ व्यक्ति जो हैं वह निम्न स्तर पर देखने को मिलते हैं, और यही व्यवस्था स्तरीकरण की व्यवस्था कहलाती है। यानी कि सामाजिक असमानता भी हमारे द्वारा बनाई गई है और यह आगे चलकर स्तरीकरण का समाज में निर्माण करती है, और वह भी किसका परिणाम है? यह भी समाज के द्वारा ही बनाया जाता है। तो इस प्रकार से सामाजिक असमानता भी मनुष्य ने बनाई है और स्तरीकरण जो अलग-अलग स्तरों पर मनुष्यों का पाया जाना या अलग-अलग स्तरों पर अलग-अलग प्रकार से लोगों को अधिकारों का देना या उनको जो है विशेषाधिकार देना भी हमारे द्वारा अथवा समाज के द्वारा ही बनाया गया है। सामाजिक असमानता के कुछ उदाहरणों की यदि हम बात करें तो हम कहेंगे ये असमानताएं राजनीतिक असमानता भी हो सकती है, यह असमानताएं आय और संपत्ति में असमानता भी हो सकती है और जीवन संबंधी असमानता भी हो सकती है। तो उदाहरण के रूप में यदि हम सामाजिक असमानता की बात करें तो सबसे पहले राजनीतिक असमानता देखने को मिलती है, जिसमें हम कहेंगे राजनीति के स्तर पर सभी वर्ग, समूह या समुदाय या व्यक्ति जो है वह समान नहीं है, सभी को समान अधिकार नहीं दिए गए हैं। यह सामाजिक असमानता के अंतर्गत राजनीतिक असमानता है। अर्थात विधि के समक्ष नागरिक समानता नहीं होना क्या कहलाता है? राजनीतिक रूप से असमानता कहलाता है। इसी तरीके से आय और संपत्ति में भी असमानता हमें देखने को मिलती है, यानी कि समाज में दो वर्ग, एक गरीब वर्ग और दूसरा धनी वर्ग हमें देखने को मिलता है। तो यह भी क्या है, आय के आधार पर कुछ वर्ग जो है गरीब हैं और कुछ धनी वर्ग है। यह क्या कहलाता है, आय और संपत्ति में असमानता कहलाती है, जो कि समाज में पाई जाती है। इसके अलावा तीसरी प्रकार की यदि हम बात करें तो हम कह सकते हैं जीवन संबंधी असमानता। तो जीवन संबंधी असमानता में भी हम देख सकते हैं कि जीवन शैली के आधार पर भी कुछ व्यक्ति, कुछ वर्ग और कुछ समूह जो है विशेषाधिकार प्राप्त हैं और कुछ के पास में जीवन जीने के आधारभूत संसाधन भी उपलब्ध नहीं होते। तो इस प्रकार से हमें सामाजिक असमानता के उदाहरण दिखते हैं। जब हम राजनीतिक असमानता की बात करते हैं, हम आय और संपत्ति के आधार पर असमानता की बात करते हैं, हम जीवन स्तर के आधार पर असमानता की बात करते हैं। यह सभी सामाजिक असमानता के ही उदाहरण हैं। उदाहरण के रूप में हम बात कर सकते हैं किसी दलित की, जिसका उदाहरण हमने पिछले अध्याय में भी देखा था कि किसी दलित के लिए परंपरागत व्यवसायों को ही अंतिम व्यवसाय मान लिया जाता है। यानी दलित कौन से व्यवसाय कर सकता है, जो परंपरागत रूप से पहले से समाज ने उसके लिए तय किए हैं वही व्यवसाय उसे करने होंगे। यह क्या है, यह सामाजिक असमानता का ही उदाहरण है। तो हम कहेंगे किसी दलित जाति के व्यक्ति के लिए परंपरागत व्यवसायों जैसे कि कृषि करना, कृषि के अंतर्गत श्रम करना, मैला उठाना अथवा चर्म कार्य यानी कि चमड़े के कार्य इत्यादि करना, इन्हीं तक इनके कार्य जो है सीमित कर दिए गए हैं। दलित लोगों के कार्यों को इतने ही कार्यों में सीमित कर दिया गया है। यह सीमित होने की संभावनाएं ही अधिक होती हैं। तो इस प्रकार से इनके लिए कुछ कार्य जो है पहले से निश्चित कर दिए गए हैं। यह कार्य जो है परंपरागत कार्य है क्योंकि वह जाति से दलित होते हैं। तो इस प्रकार से समाज पहले से ही कुछ कार्य निश्चित कर देते हैं और इस प्रकार से उनके लिए प्रगति के अवसर जो है वह समाप्त हो जाते हैं। और यही क्या है, यही सामाजिक असमानता कहलाती है, क्योंकि समाज जो है वह इस प्रकार की अवधारणा मानता है। समाज जो है व्यक्ति को यह दर्जा देता है कि आप कौन सी जाति के हैं और आपको कौन सा कार्य करना है। तो इस प्रकार से यह व्यक्ति जन्मजात दलित नहीं थे, बल्कि दलित के आधार पर उनके कार्यों को निश्चित समाज कर देता है। इस कारण समाज जो है वह जिम्मेदार होता है सामाजिक असमानता के लिए। इसी तरह हम लैंगिक असमानता की बात भी कर सकते हैं। लैंगिक असमानता भी कौन निर्धारित करता है? यह भी समाज निर्धारित करता है, ना कि यह जन्मजात होती है। तो लैंगिक असमानता भी सामाजिक असमानता का ही उदाहरण होते हैं, जिसका तात्पर्य है लैंगिक आधार पर महिलाओं के साथ भेदभाव किया जाना। तो लिंग के आधार पर महिलाओं को निम्न स्थिति पर रखना और पुरुषों को विशेषाधिकार देना लैंगिक असमानता का उदाहरण है, जो कि सामाजिक असमानता का ही एक प्रकार है।
परंपरागत रूप से समाज में महिलाओं को कमज़ोर वर्ग के रूप में जाना जाता रहा है, यानी कि महिलाएं जो हैं वह कमज़ोर हैं, उन्हें किस प्रकार के कार्य करने चाहिए, उन्हें घर में रहकर काम करना चाहिए, उन्हें घरेलू जिम्मेदारियां जो हैं उठानी चाहिए, बाहर जाकर के कार्य करने की स्वतंत्रता महिलाओं को नहीं होनी चाहिए। पितृसत्तात्मक पितृवंशीय समाज हमारे यहाँ पर पाया जाता है और महिलाओं को इसके अंतर्गत निर्णय लेने के लिए भी स्वतंत्रता नहीं दी जाती। तो इस प्रकार से यहाँ पर भारत में सामाजिक असमानता के अंतर्गत हमें लैंगिक असमानता भी दिखती है, जिसमें कि महिलाओं को सदैव दोयम दर्जे पर रखा जाता है, उन्हें परिवार के अंतर्गत भी दोयम दर्जा दिया जाता है और यदि वह बाहर कार्य करने के लिए जाती हैं तब भी वहाँ पर उन्हें असमानता का सामना करना पड़ता है, चाहे वह श्रम के आधार पर हो अथवा वह नौकरी पाने के लिए हो अथवा वह शिक्षा प्राप्त करने के लिए हो। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि सामाजिक असमानता विश्व की एक सच्चाई है जो कि भारत में भी देखने को मिलती है और भारत में हमें जाति के आधार पर असमानता देखने को मिल रही है, जिसमें हमने दलितों का उदाहरण देखा कि उनके लिए कुछ परंपरागत पेशे निर्धारित समाज कर देता है। और उसी तरीके से हमने भारत में लैंगिक असमानता का भी उदाहरण देखा, जिसमें कि महिलाओं को भी बहुत सारे निर्णय लेने की स्वतंत्रता नहीं होती, शिक्षा प्राप्त करने के लिए या परिवार में निर्णय लेने के लिए भी उन्हें दोयम दर्जे पर रखा जाता है। तो इस प्रकार से यह दोनों ही भारत में विद्यमान हैं। भारत में यह दोनों प्रकार की सामाजिक असमानताएं पाई जाती हैं। महिलाएं जो हैं घर और समाज दोनों जगहों पर शोषण की शिकार होती हैं, अपमान की शिकार होती हैं और भेदभाव से पीड़ित होती हैं। यह भी क्या है? यह भी लैंगिक असमानता का ही उदाहरण है कि वह घर में यानी परिवार के अंतर्गत भी उन्हें शोषण का सामना करना पड़ता है, भेदभाव का सामना करना पड़ता है और अपमान का सामना करना पड़ता है। और यदि वह समाज में जाती हैं या वह बाहर कार्य करने के लिए जाती हैं तब भी वहाँ पर उन्हें समानता के अधिकार नहीं प्राप्त होते। महिलाओं के खिलाफ भेदभाव दुनिया में हर जगह प्रचलित है। ऐसा नहीं है कि यह स्थिति केवल भारत में देखने को मिलती है, बल्कि वैश्विक स्तर पर भी हम देखते हैं कि महिलाओं को समान अधिकारों के लिए आज भी लड़ना पड़ रहा है और इसी कारण नारीवादी आंदोलन हम समय-समय पर देखते हैं और उसको भी कई चरणों में हम बढ़ते हुए देखते हैं, क्योंकि नारियों को या महिलाओं को जो है अधिकार आज भी समान रूप से नहीं दिए जा रहे हैं। अब हम विस्तार से पढ़ेंगे सामाजिक असमानता के अंतर्गत लैंगिक असमानता क्या है और लिंग की असमानता क्या है, तो विस्तार से जानते हैं। सामाजिक असमानता का यह जो रूप है जिसे हम लिंग की असमानता या लैंगिक असमानता कहते हैं, यह हर जगह नजर आता है। यानी कि यह गांवों में, शहरों में, भारत में और भारत से बाहर दूसरे देशों में, विश्व के हर कोने में हमें लिंग की असमानता देखने को मिलती है। लैंगिक असमानता को स्वाभाविक या प्राकृतिक रूप से अपरिवर्तनीय मान लिया गया है।
लेकिन हमारी सभी की मानसिकता, हमारी सभी की अवधारणाएं ये बताती हैं कि यह लिंग की असमानता जो है ये बदल ही नहीं सकती। इस प्रकार से यह हमारी मानसिकता में डाल दिया गया है कि लिंग के आधार पर समानता आना कभी भी संभव नहीं हो सकता। तो हम कहेंगे लैंगिक असमानता को स्वाभाविक मान लिया गया है और प्राकृतिक मान लिया गया है, और ऐसा होना ही चाहिए था या ऐसा होना ही था, यह स्वाभाविक और प्राकृतिक अवधारणा के अंतर्गत मान लिया जाता है। इसके कारण हम इस लैंगिक रूप से पाई जाने वाली असमानता को अपरिवर्तनीय मान लेते हैं, यानी कि स्त्रियों या महिलाओं की स्थिति में कभी परिवर्तन आएगा ही नहीं, अपरिवर्तनीय है। इस प्रकार की मानसिकता हम सभी के मस्तिष्क में पोषित कर दी गई है। लैंगिक असमानता की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की यदि हम बात करें तो ऐतिहासिक दृष्टि से हम कहेंगे यह पहले भी विद्यमान थी, लेकिन यदि हम बात करें पूर्व वैदिक काल की, वैदिक काल की यदि हम बात करें, उसमें भी पूर्व वैदिक काल में हम यदि बात करें तो हम कहेंगे लोपा घोषा मुद्रा जैसी महिलाएं जो हैं वह विदुषियां थीं और वह शास्त्रार्थ करके वह इस प्रकार की सभाओं का हिस्सा थी जहाँ पर पुरुष और महिलाएं बराबर थे। उन दोनों को ही शिक्षा प्राप्त करने का, शास्त्रार्थ करने का या किसी भी क्षेत्र में अपने कार्य करने का पूरा पूरा अधिकार था। तो पूर्व वैदिक काल जो है इस दृष्टि से बहुत ही अच्छा काल था जहाँ पर महिलाओं को समान दर्जा दिया जाता था। लेकिन उत्तर वैदिक काल और बाद में मध्यकाल में हम देखते हैं कि महिलाओं पर जो है बहुत सारे अत्याचार किए जाने लगे, महिलाओं के अधिकारों को सीमित कर दिया गया, महिलाओं को कई सारी कुरीतियों से जोड़ दिया गया, जिसमें हमने पर्दा प्रथा की बात भी कर सकते हैं और ऐसी ही कई बाल विवाह जैसी कुरीतियां जो है समाज में आनी प्रारंभ हो गई। और इस प्रकार से प्रत्येक काल में ऐतिहासिक दृष्टि से महिलाओं की स्थिति जो है धीरे-धीरे बदतर होती गई। परंतु हम देखते हैं कि आधुनिक काल में और स्वतंत्रता के पश्चात महिलाओं की स्थिति में धीरे-धीरे परिवर्तन आता है, महिलाओं को मताधिकार दिया जाता है और महिलाओं को राजनीति में आते हुए भी हम देखते हैं। लेकिन फिर भी हम आज भी कह सकते हैं कि राजनीतिक दृष्टि से यदि महिलाओं को समानता की बात की जाए तो भारत में यह आज भी नहीं आ पाई है। भारत में इसके लिए आरक्षण की व्यवस्था भी स्थानीय स्तर पर हमें देखने को मिलती है, लेकिन वहाँ पर भी भारत के पितृ प्रधान समाज होने के कारण हम देखते हैं कि महिलाओं के जो अधिकार हैं वह उनके पिता या उनके पुत्र के द्वारा उनका उपयोग किया जा रहा है। और आज भी राजनीतिक स्तर पर हम यदि हम बात करें, स्थानीय स्वशासन की यदि हम बात करें, तो आरक्षण होने के पश्चात भी महिलाओं के चुनाव जीतने के पश्चात भी वह घूंघट में रह करके अपने पद पर आती हैं और उनके पद का जो प्रयोग है वह उनके पुरुष प्रधान समाज में रहते हुए उनके पति या पुत्र के द्वारा किया जाता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में यदि बात करें तो प्राचीन काल में पूर्व वैदिक स्थिति, पूर्व वैदिक काल की स्थिति भारतीय महिलाओं में अच्छी थी, लेकिन उसके बाद में धीरे-धीरे उसमें परिवर्तन आता है और यह नकारात्मक रूप से परिवर्तन हमें देखने को मिलता है। तो आइए जानते हैं ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में लैंगिक समानता किस प्रकार की थी, किस प्रकार की लैंगिक मसले हमें उस समय पर देखने को मिलते हैं। तो भारतीय समाज में महिलाओं की स्थिति प्राचीन या वैदिक काल में सुदृढ़ थी, अच्छी स्थिति थी उस समय पर। यदि हम बात करें वैदिक काल की, हम बात करें प्राचीन समय की, उस समय पर महिलाओं की स्थिति सुदृढ़ थी। उस समय पर महिलाएं जो हैं वह समाज में समान स्तर पर रहती थी, उनको बहुत सारे अधिकार दिए जाते थे। उस समय महिलाओं को सभा और समिति जैसी सामाजिक संस्थाओं में समान प्रतिनिधित्व मिलता था। यानी कि यह क्या है, उस समय की सामाजिक संस्थाएं और वहाँ पर महिलाओं को समान प्रतिनिधित्व दिया जाता था, यानी पुरुष और महिलाएं दोनों ही समान स्तर पर पाए जाते थे। इसके अतिरिक्त हमें उदाहरण के रूप में विदुषियां भी उस समय पर मिलती थी, जो कि थी अपाला, उनका उदाहरण थी, लोपा मुद्रा जैसी विदुषी महिलाएं जो थी वह उदाहरण थी, जिन्होंने वेदों की रचना में अपना योगदान दिया था। तो इस प्रकार से वैदिक काल के अंतर्गत यदि हम महिलाओं की स्थिति की बात करें तो यह एक सकारात्मक काल हमें देखने को मिलता है, जिस समय पर भारत में महिलाओं की स्थिति बहुत ही अच्छी रही थी। लेकिन परवर्ती काल में यदि हम बात करें तो महिलाओं की स्थिति धीरे-धीरे कमजोर होने लग गई थी। प्राचीन काल के पश्चात यदि हम बात करें मध्यकाल की, तो मध्यकाल में महिलाओं की स्थिति में गिरावट आती है, महिलाओं की स्थिति लगातार खराब बनी रहती है और यहीं पर हमें बहुत सारी कुरीतियां जन्म लेती हुई दिखती हैं। ऐसी परिस्थितियों में आधुनिक काल के बुद्धिजीवियों ने अपने अपने प्रयास किए, अपने अपने प्रयासों के माध्यम से महिलाओं की स्थिति को उच्च उठाने का प्रयास किया और उन्होंने इन कुरीतियों को समाप्त करने के लिए बहुत सारे सुधार आंदोलन भी चलाए। तो इस प्रकार से हमने कहेंगे कि आधुनिक काल के कुछ बुद्धिजीवियों द्वारा भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान लैंगिक समानता हेतु किए गए प्रयास अत्यधिक प्रशंसनीय रहे हैं। उन्होंने बहुत सारे प्रयास किए जिससे कि लिंग के आधार पर समाज में समानता आए और इन प्रयासों से महिला समानता की नवीन अवधारणा का उद्भव होता है। तो इस प्रकार से आधुनिक काल में वह जो स्थिति मध्यकाल में खराब हुई थी उसको समाप्त करने के लिए, महिलाओं की स्थिति में सुधार करने के लिए कई सारे समाज सुधारक आगे आए और उन्होंने अपने अपने प्रयासों के माध्यम से समाज में लैंगिक आधार पर समानता लाने के प्रयास किए, जो कि प्रशंसनीय कार्य थे।
लैंगिक असमानता के यदि हम आधारों की बात करें तो आधार क्या है, तो हम कहेंगे इसके पीछे शारीरिक बनावट कारण नहीं है, इसके पीछे जन्मजात बनावट कारण नहीं है, बल्कि समाज ने हमारी मानसिकता को निर्धारित किया है। समाज में इस प्रकार की मानसिकता पहले से बना दी गई है। रूढ़ परंपराएं और रूढ़ियां यह बताती हैं कि पुरुष और महिला कभी भी समान नहीं हो सकते और इस कारण हमारे समाजीकरण की वजह से ही हम इस सामाजिक असमानता को देखते हैं जो कि लैंगिक असमानता है। तो इस प्रकार से लैंगिक असमानता का आधार क्या है, तो स्त्री और पुरुष की जैविक बनावट इसका आधार नहीं है, इसका कारण नहीं है, बल्कि इन दोनों के बारे में जो प्रचलित रूढ़ियां हैं, रूढ़ी छवियां हैं और तयशुदा सामाजिक भूमिकाएं इसका कारण है। तो इस प्रकार से हमारा समाजीकरण ही इस प्रकार से हुआ है कि हमारा समाज हमें यह सिखाता है कि महिलाएं क्या करेंगी और पुरुष क्या करेगा। तो इस प्रकार से समाजीकरण ही हमारा इस प्रकार से हुआ है, हमारी मानसिकता इस प्रकार से बना दी गई है समाज के द्वारा कि महिलाओं को कौन सी भूमिकाएं निभानी है और पुरुषों को कौन सी भूमिकाएं निभानी हैं। समाजीकरण और सामाजिक भूमिकाओं की यदि हम बात करें तो भारत में लड़के और लड़कियां के पालन पोषण के क्रम में यह मान्यता उनके मन में बैठा दी जाती है कि औरतों की मुख्य जिम्मेदारी गृहस्थी चलाने की है और बच्चों का पालन पोषण करने की है। यही श्रम का लैंगिक विभाजन कहलाता है, यानी कि श्रम के आधार पर महिला और पुरुष के कार्यों को पहले ही निर्धारित कर दिया गया है और महिलाओं को कौन से कार्य करने हैं तो यह पहले से निर्धारित कर दिया गया है कि वह घर की चार दीवारी के अंतर्गत रहते हुए घर के कार्यों को ही कर सकती हैं, घर के कार्यों को ही उन्हें करना होगा। तो इस प्रकार से हमें समाज में लैंगिक श्रम विभाजन देखने को मिलता है। बच्चों को प्रारंभ से ही, बचपन से ही यह सिखा दिया जाता है कि महिलाएं या लड़कियां किस प्रकार के कार्य करेंगी और पुरुष और लड़के किस प्रकार के कार्य आगे चलकर करने वाले हैं। और इसके लिए हम उनके खेलों को भी देखते हैं कि लड़कियों को इसके लिए कौन से खेल खिलवाए जाते हैं और लड़कों को किस प्रकार से बाहर भेजकर खेल के मैदान में खेल खेलने के लिए भेजा जाता है। यह क्या है? यह सभी सामाजिक भूमिकाओं के उदाहरण हैं जो कि आने वाले भविष्य में उनको धारण करनी है। तो इस प्रकार से लैंगिक श्रम विभाजन हमारे समाज द्वारा पहले ही निर्धारित कर दिया जाता है कि महिलाएं कौन सी भूमिकाएं निभाने वाली हैं और पुरुष कौन सी भूमिकाएं निभाएंगे। तो इस प्रकार से समाजीकरण जो है वह हमारा इस प्रकार से किया जाता है कि पहले से ही सामाजिक भूमिकाएं तय कर दी जाती हैं। इसी तरीके से हम श्रम के लैंगिक विभाजन में हम बात कर सकते हैं कि काम का बंटवारा इस प्रकार से किया जाता है जिसमें घर के अंदर के सारे काम परिवार की महिलाएं ही करती हैं, जिसमें कि हम खाना बनाने की बात कर सकते हैं, हम सफाई करने की बात कर सकते हैं, हम कपड़े धोने की और बच्चों की देखरेख की बात कर सकते हैं। तो श्रम के लैंगिक विभाजन में सभी घरेलू कार्य जो हैं वह निर्धारित कर दिया जाता है कि महिलाओं के द्वारा ही किए जाएंगे और पारिवारिक जिम्मेदारियों के अंतर्गत महिलाओं को अपना भूमिका को निभाना होगा। लेकिन पुरुष जो है यह कार्य नहीं करते हैं। पुरुष जो है घर के बाहर के कार्य करते हैं, वह कोई व्यवसाय करते हैं और घर को चलाने के लिए वह अर्थ को इकट्ठा करते हैं या अपनी अर्थव्यवस्था को चलाने के लिए पैसे कमाने का कार्य करते हैं। तो पुरुष जो है घर के बाहर का काम करते हैं। तो इस प्रकार से यह सामाजिक भूमिकाएं पहले ही निर्धारित कर दी जाती हैं समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा। ऐसा नहीं है कि पुरुष घर के ये सारे काम नहीं कर सकते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि पुरुष इन कामों को कर सकते हैं, लेकिन यह काम वह कब करते हैं? तो जब इन कामों के बदले उन्हें पैसे मिलते हैं तब वह यह काम भी करते हैं। जैसे कि दर्जी के द्वारा सिलाई करना, तो यह क्या है? यह पेशा है, यह व्यवसाय है जो पुरुष अपनाते हैं, लेकिन घर के काम वह नहीं करते हैं। तो दरअसल वे सोचते हैं कि ऐसे कामों को करना औरतों की जिम्मेदारी होता है, पर जब सिलाई कटाई से लेकर इन्हीं सारे कामों के लिए पैसे मिलते हैं तो पुरुष यही काम घर के बाहर करने लगते हैं। अधिकांश दर्जी या होटल के रसोइये जो हैं हमें कौन मिलते हैं? तो यह हमें पुरुष ही मिलते हैं। तो जब भी इस प्रकार के कार्यों के लिए मेहनताना दिया जाता है तो वह कार्य पुरुष करने लग जाते हैं। लेकिन अधिकांशतः यह कार्य कौन करती है? तो अधिकांशतः हमारे समाजीकरण की व्यवस्था के अंतर्गत महिलाओं को यह कार्य करने के लिए पहले से निर्धारित कर दिया गया है। इसी प्रकार औरतें भी कई बार घर के बाहर कार्य करती हैं। घर के बाहर जाकर के वह कई सारी जिम्मेदारियों को निभाती हैं। जैसे कि गांव में हम देखते हैं कि स्त्रियां पानी भरती हैं और जलावन जुटाने से लेकर खेत में खटने तक का काम करती हैं। तो इस प्रकार से घरेलू कार्यों के अतिरिक्त भी महिलाएं अपनी जिम्मेदारियां निभाती हैं, जिसमें कि वह पानी भरती हैं, खेत में काम करती हैं और ईंधन इकट्ठा कार्य करने का कार्य भी करती हैं। इसी तरीके से शहरों में भी हम देखते हैं कि कोई गरीब स्त्री किसी मध्यम वर्गीय परिवार में नौकरानी का काम कर रही होती है और इसी तरीके से कोई मध्यम वर्गीय स्त्री जो है काम करने के लिए दफ्तर जा रही होती है। तो हमें भूमिकाओं में परिवर्तन होते हुए दिखता है जब भी पारिवारिक स्थितियां परिवर्तित होती हैं, जिसमें कि हम गाँवों में महिलाओं के द्वारा घर से बाहर जाकर के काम करने की बात कर रहे हैं, चाहे वह खेत में काम करना हो या फिर ईंधन इकट्ठा करना हो। और उसी तरीके से हम शहरों में बात कर सकते हैं कि किस प्रकार से एक गरीब महिला जो है मध्यम वर्गीय परिवार में घर का काम करती है, नौकरानी का काम करती है और मध्यम वर्गीय महिला जो है वह दफ्तर जाकर के पैसे कमाने का कार्य करती हैं। तो इस प्रकार से लैंगिक आधार पर हमें श्रम विभाजन भी देखने को मिलता है। हम कहते हैं कि श्रम के आधार पर महिला और पुरुषों के कार्य को पहले से समाज ने निर्धारित कर दिया है, लेकिन वास्तविकता यह है कि अधिकतर महिलाएँ अपने घरेलू काम के अतिरिक्त अपनी आमदनी के लिए कुछ न कुछ काम करती हैं, लेकिन उनके काम को ज़्यादा मूल्यवान नहीं समझा जाता। यानी कि श्रम के लैंगिक विभाजन के अंतर्गत महिलाओं के कार्यों को जो है गिनती नहीं की जाती, उनके कार्यों को मूल्यवान नहीं माना जाता, क्योंकि समाज की अपनी अवधारणा है, समाज की अपनी रूढ़ियाँ हैं और उसमें महिलाओं को सदैव दोयम दर्जे का माना जाता है। यदि वह पुरुषों के समान भी कार्य करती हैं तब भी उनके कार्य को पुरुषों के समान मूल्यवान नहीं माना जाता और उन्हें दिन रात काम करके भी उसका श्रेय नहीं दिया जाता। तो आप देख सकते हैं महिला और पुरुष जो है कभी भी समान नहीं हो सकते, क्योंकि पहले से ही सामाजिक भूमिकाएं तय कर दी गई हैं, पहले से ही रूढ़ और परंपराएं तय कर दी गई हैं, जिसमें कि यह बता दिया गया है कि पुरुष जो है सदैव प्रधान होगा और महिलाएं जो है वह दोयम दर्जे की होंगी। और यदि वह दोनों समान कार्य भी करते हैं तब भी उनको समान मेहनताना नहीं मिलता, तब भी महिलाओं के कार्यों को जो है मूल्यवान नहीं माना जाता। तो इस प्रकार से हमें लैंगिक आधार पर असमानता समाज में देखने को मिलती है, जिसका कारण कौन है? जिसका कारण स्वयं समाज भी होता है। और इसी आधार पर हम श्रम विभाजन जो देखते हैं उसका नतीजा क्या हो सकता है कि किस प्रकार से महिलाओं को सदैव श्रम के विभाजन में दोयम माना जाता है, पुरुषों के समान नहीं माना जाता। तो उसका नतीजा या परिणाम यह होता है कि औरत घर की चार दीवारी में सिमट के रह जाती है और बाहर का सार्वजनिक काम कौन करता है, तो बाहर के सारे ही काम पुरुषों के द्वारा किए जाते हैं। तो इस प्रकार से पुरुषों के द्वारा बाहर का सार्वजनिक जीवन जो है वह पूरी तरीके से नियंत्रित होता है और इस सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भागीदारी नहीं हो पाती। तो इस प्रकार से यह लैंगिक आधार पर जो श्रम विभाजन है उसकी वजह से महिलाओं की भागीदारी सार्वजनिक जीवन में नहीं हो पाती। सदैव पुरुष ही इन सार्वजनिक जीवन में भागीदार रहता है, प्रधान रहता है। महिलाओं और सार्वजनिक भागीदारों की यदि हम बात करें तो मनुष्य जाति की आबादी में औरतों का हिस्सा तो आधा है, औरतों की आबादी तो आधे हिस्से की है, पर सार्वजनिक जीवन में और ख़ास करके यदि राजनीति क्षेत्र में यदि हम बात करें तो उनकी भूमिका नगण्य होती है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि सार्वजनिक जीवन में महिला और पुरुष समान नहीं है और उसमें भी यदि हम राजनीतिक क्षेत्र की बात करें तो वहाँ पर तो महिलाओं की भूमिका बिल्कुल भी नहीं है, एकदम नगण्य स्थिति हम देख सकते हैं जहाँ पर हम राजनीति की बात करते हैं।
यह बात अधिकतर समाजों पर लागू होती है कि यहाँ पर राजनीतिक क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी बिल्कुल भी नहीं है। पहले सिर्फ पुरुषों को ही सार्वजनिक मामलों में भागीदारी करने का अधिकार था, वोट देने का अधिकार था, सार्वजनिक पदों के लिए चुनाव लड़ने की अनुमति थी। लेकिन धीरे-धीरे यह स्थिति बदलती है। जब हम बात करते हैं कि महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था कर दी गई है, साथ ही साथ कुछ महिला नेता आगे आते हैं और वह राजनीति में अच्छा कार्य करते हैं, तब यह स्थिति धीरे-धीरे बदलने लगती है। तो पहले जो है सार्वजनिक भागीदारी महिलाओं की बिल्कुल भी नहीं थी और कौन वोट देगा तो पुरुष ही वोट देते थे, चुनाव में खड़े होने का कार्य भी पुरुष ही करते थे और सार्वजनिक भागीदारी ना केवल भारत में बल्कि विश्व में भी बहुत कम थी। लेकिन धीरे-धीरे इसमें परिवर्तन आता है और महिलाओं को मतदान देने का अधिकार जब दे दिया जाता है तब महिलाएं जो हैं इस क्षेत्र में यानी कि राजनीति में भी आगे आने का कार्य करती हैं और फिर वह चुनाव लड़ती हैं और यदि वह जीत जाती हैं तो उनके द्वारा भी कुछ सुधार कार्य किए जाते हैं। लेकिन यह स्थिति भी चरम स्थिति है। इस स्थिति में भी हमें विरोधाभास देखने को मिलता है जब हम कहते हैं कि भारत जैसे देश में जहां पर महिलाओं को राजनीति में अधिकार दिए जाने की बात हो रही है, जहां पर स्थानीय स्वशासन में महिलाएं आगे आ रही हैं, आरक्षण की व्यवस्था के कारण महिलाएं चुनाव में खड़ी हो रही हैं और जीत रही हैं, पदों पर आने के बाद भी वह अपने पदों का सदुपयोग नहीं कर पाती और महिला समानता तब भी नहीं आ पा रही है। तो धीरे धीरे राजनीति में लैंगिक मुद्दे भी उभरते हैं कि महिलाओं को जो है समान अधिकार दिए जाने चाहिए और यह लैंगिक मुद्दे जो उभरते हैं उन्हें ही हम नारीवादी आंदोलन के अंतर्गत देखते हैं कि किस प्रकार से परिवार से लेकर सार्वजनिक स्थानों पर महिलाओं की भागीदारी कम है, महिलाओं के निर्णय लेने के अधिकार कम है और इस प्रकार से धीरे-धीरे जब लैंगिक मुद्दे उठते हैं, क्योंकि अब महिलाएं राजनीति में आ चुकी हैं और लैंगिक मुद्दों की बात होती है कि क्यों महिलाओं को हमेशा दोयम दर्जे का माना जाता है, तब लैंगिक मुद्दे उठाने के लिए नारीवादी आंदोलन होते हैं और वह नारीवादी आंदोलन वैश्विक स्तर पर होने लगते हैं, जिसका कि कुछ हिस्सा हमें भारत में भी होते हुए दिखता है। तो हम कहेंगे अब नारीवादी आंदोलनों की बात होती है जब लैंगिक मुद्दे उठाए जाते हैं, जब महिलाएं राजनीति में आ गई हैं और अब वह अपने अधिकारों के लिए बात करने लगती हैं कि हम भी एक मनुष्य होने के नाते कुछ अधिकारों की मांग कर सकते हैं, हम भी अपने जीवन के लिए निर्णय लेने की शक्ति रखते हैं। दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में औरतों ने अपने अधिकारों हेतु जब आवाज़ उठाई, उसे ही हम नारीवादी आंदोलन कह सकते हैं, जहां पर वह स्त्री और पुरुष में समानता के लिए लड़ रहे होते हैं। स्त्री और पुरुष में समानता की आवाज़ के लिए वह आगे आते हैं और संगठित होकर आंदोलन का रूप यह लेता है। विचारधारा आधारित उनके द्वारा संगठन बनाए जाते हैं, जिनमें कि उनकी स्वयं की एक विचारधारा होती है और विचारधारा के अंतर्गत वह समानता लाने के लिए संघर्ष करते हैं, आंदोलन के अंतर्गत संगठित होते हैं और बराबरी के अधिकार हासिल करने के लिए वह आंदोलन करते हैं। इसी तरीके से हम विभिन्न देशों में महिलाओं को वोट का अधिकार प्रदान करने के लिए आंदोलन होते हुए देखते हैं। इन आंदोलनों में महिलाओं के राजनीतिक और वैधानिक दर्जे को ऊंचा उठाने और उनके लिए शिक्षा तथा रोजगार के अवसर बढ़ाने की मांग की गई थी। यानी कि नारीवादी आंदोलन जो कि विचारधारा आधारित थे, जो कि संगठन के रूप में किए जा रहे थे, उनमें क्या मांगे की गई थी? तो उनमें वोट देने का अधिकार प्रदान करने की मांग उठाई गई थी और साथ ही साथ महिलाओं को राजनीतिक और वैधानिक दर्जा जो दिया जा रहा है उसको भी ऊंचा उठाने की बात की गई थी। और साथ ही साथ वह अवसर की समानता की बात करते थे, जिसमें कि शिक्षा का अवसर दिया जाए, जिसमें कि रोजगार के अवसर भी दिए जाए। तो इस प्रकार से नारीवादी आंदोलन प्रारंभ होते हैं जब राजनीति में महिलाएं आगे आती हैं और उनके द्वारा कुछ मुद्दे उठाए जाते हैं जो कि लिंग के आधार पर असमानता को कम करने की बात होती है। पूर्णतः बदलाव की मांग करने वाले महिला आंदोलन या नारीवादी आंदोलनों ने औरतों के व्यक्तिगत और पारिवारिक जीवन में भी बराबरी की मांग उठाई। यानी कि कुछ नारीवादी आंदोलन की विचारधारा यह थी कि समाज में, देश में और राज्य में और विश्व में पूरी तरीके से बदलाव आना चाहिए, आमूलचूल परिवर्तन आना चाहिए। और इस प्रकार की मांग करने वाले जो आंदोलन होते हैं वह कहते हैं कि औरतों को व्यक्तिगत आधार पर और पारिवारिक जीवन में भी बराबरी देनी चाहिए, जैसा कि एक बहुत बड़ी मांग उन्होंने की थी। यानी आमूलचूल परिवर्तन के अंतर्गत वह चाहते थे कि व्यक्तिगत आधार पर, व्यक्तिगत स्तर पर और पारिवारिक स्तर पर महिलाओं को बराबर अधिकार दिए जाने चाहिए। इन आंदोलनों को नारीवादी आंदोलन कहा जाता है, जिसमें कि उनकी स्वयं की विचारधारा थी, जिनकी विचारधारा के अंतर्गत वह परिवर्तन की मांग करते हैं, वह समानता के अधिकारों की बात करते हैं और वह संगठन के आधार पर इस प्रकार की मांगे रखते हैं और संगठन आधारित वह आंदोलन करते हैं और यही क्या कहलाते हैं, नारीवादी आंदोलन कहलाते हैं। नारीवादी आंदोलनों का क्या परिणाम सामने आया, तो हम कहेंगे नारीवादी आंदोलनों के परिणाम स्वरूप कुछ सुधार हमें देखने को मिलते हैं। समाज में भी कुछ सुधार होते हैं, व्यक्तिगत स्तर पर और पारिवारिक स्तर पर भी कुछ सुधार होते हुए दिखते हैं। लेकिन लेकिन इनकी जो स्थिति है वह आज भी बदतर है, आज भी पुरुष और महिला समान नहीं हो पाए हैं और यह लंबी लड़ाई है जिसे कि आगे भी जारी रखा जाया जाएगा। लैंगिक विभाजन की राजनीतिक अभिव्यक्ति और इस सवाल पर राजनीतिक गोलबंदी ने सार्वजनिक जीवन में औरत की भूमिका को बढ़ाने में मदद की है। तो इस प्रकार से महिलाओं की जो भूमिका है वह बदलती है जब महिलाएं आगे आती हैं, क्योंकि राजनीतिक रूप से इस नारीवादी आंदोलन को आगे बढ़ाया जाता है, उसको प्रोत्साहित किया जाता है, तब राजनीतिक रूप से गोलबंदी होती है और परिणाम होता है कि सार्वजनिक जीवन में औरत की भूमिका बदलती है, औरत की भूमिका को बढ़ाया जाता है, औरत का जो कद है वह समाज में बढ़ जाता है। तो इस प्रकार से हमें नारीवादी आंदोलन जो है उसके परिणाम किस प्रकार के दिखते हैं, तो हम कहेंगे इसके परिणाम सकारात्मक होते हैं और समाज में, देश में जो है महिलाओं की भूमिका परिवर्तित होती है, उनकी भूमिका को जो है स्थान दिया जाता है, उनके काम को मान्यता दी जाती है, उनके श्रम को मूल्यवान माना जाने लगता है। आज हम देखते हैं कि महिलाएं जो हैं विभिन्न क्षेत्रों में अपने कार्य कर रही हैं, सभी पेशे अपना रही हैं, सभी प्रकार के व्यवसाय कर रही हैं। कौन-कौन से व्यवसाय, तो हम कहेंगे महिलाएं हमें वैज्ञानिक बनते हुए दिखती हैं, महिलाएं जो है मेडिकल क्षेत्र में डॉक्टर बनते हुए दिखती हैं, हमें महिलाएं इंजीनियर भी दिखती हैं, प्रबंधक, कॉलेज और विश्वविद्यालय शिक्षक भी दिखती हैं। ऐसे पेशों में बहुत सी औरतों को हम सभी आए दिन देखते हैं उदाहरण के रूप में, जबकि पहले इन कामों को महिलाओं के लिए उचित नहीं माना जाता था, महिलाओं को इन कामों के योग्य भी नहीं समझा जाता था। तो इस प्रकार से यह क्या है, यह परिवर्तन की स्थिति है। यह परिवर्तन धीरे-धीरे हो रहा है, जिसमें कि हम महिलाओं को इन सभी पेशों में देख रहे हैं कि कहाँ पर महिलाएं अब धीरे-धीरे भागीदार बन रही है और सार्वजनिक भागीदारी जो है अब भारत में हमें बढ़ती हुई दिख रही है। जो पेश-, पेशे पहले सिर्फ और सिर्फ पुरुष प्रधान थे, वहाँ पर भी महिलाएं धीरे-धीरे आगे बढ़ रही हैं। वैश्विक स्तर पर महिलाओं की यदि हम भागीदारी की बात करें तो दुनिया के कुछ हिस्सों जैसे कि स्वीडन, नॉर्वे और फिनलैंड, जो कि स्कैंडिनेवियाई देश हैं, इन देशों में महिलाओं की स्थिति बहुत ही सकारात्मक है। महिलाएं पुरुषों से भी आगे जा रही हैं, तो इनमें जो है महिलाओं की भागीदारी का स्तर काफ़ी ऊंचा हो गया है। तो वैश्विक स्तर में भी हम कुछ देश ऐसे देखते हैं जो कि है स्वीडन, नॉर्वे और फिनलैंड, और यहाँ पर महिलाओं की जो भागीदारी है उसका स्तर बहुत ही ऊंचा है। तो आपको ध्यान रखना है कि इन देशों में महिलाओं की स्थिति बहुत ही अच्छी है। लेकिन यदि हम तुलना करें हमारे देश भारत से, तो भारत में इस प्रकार की स्थिति नहीं है, और कारण है भारत का पितृ प्रधान समाज होना, जहां पर हमारी मानसिकता पहले से ही बना दी गई है, पहले से ही कुछ रूढ़ियां और परंपराएं जो हैं हमारी मानसिकता को बना देती हैं कि महिलाएं हैं जो कुछ क्षेत्रों में नहीं जा सकती, महिलाएं जो हैं कुछ कार्य है वह नहीं कर सकती, कुछ कार्यों के लिए महिलाएं कभी योग्य हो ही नहीं सकती। इस प्रकार से हमारे जो समाजीकरण की व्यवस्था है, जो हमें बचपन से सिखाया जाता है, जो हमारी मानसिकता है, जो हमें खेल में भी सिखाई जाती है, वह यह बता देती है कि किस प्रकार से भारत में पितृसत्ता जो है हावी है और इसके कारण महिलाओं को दोयम दर्जे पर रखा जाता है। लेकिन यह स्थिति धीरे-धीरे परिवर्तित भी हो रही है। तो हम बात करेंगे भारत में महिलाओं की भागीदारी की, क्योंकि हमने बात की स्वीडन की, नॉर्वे की और फिनलैंड की, जहां पर महिलाओं की जो भागीदारी है वह बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। लेकिन हमारे देश में आज़ादी के बाद से महिलाओं की स्थिति में धीरे-धीरे सुधार हो रहा है और इस प्रकार से हम देखते हैं कि सार्वजनिक मुद्दों में महिलाओं की सार्वजनिक क्षेत्रों में भागीदारी अब धीरे-धीरे बढ़ती हुई दिख रही है, पर वे अभी भी पुरुषों से बहुत पीछे हैं। यानी कि यह भागीदारी बढ़ तो रही है, यह सकारात्मक विचार तो है, लेकिन यह आज भी हम देख रहे हैं समानता के स्तर पर नहीं पहुंच पाया है। भारतीय राजनीति में पहला बड़ा नाम इंदिरा गांधी का लिया जा सकता है, क्योंकि यह भारत के स्वतंत्र होने के पश्चात भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनी थी। तो इस प्रकार से भारतीय राजनीति में वह एक प्रेरणा स्रोत के रूप में उभर कर आती हैं, जब पहला बड़ा नाम इंदिरा गांधी का लिया जाता है, जिन्होंने बतौर देश की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में देश के लोगों पर गहरी छाप छोड़ी थी। तो इस प्रकार से राजनीतिक क्षेत्र में उनका आना दूसरी महिलाओं के लिए प्रेरणा बनकर रह गया और एक छाप के रूप में उन्होंने महिलाओं को राजनीति में आने के लिए प्रेरित भी किया। जब महिलाएं जो हैं वह अपने आप को इस क्षेत्र में आने के लिए योग्य समझने लगी, जो कि विपरीत था हमारी सामाजिक भूमिकाओं के, जो कि विपरीत था हमारी रूढ़ियों के। उनके बाद से महिलाओं का एक बड़ा तबका जो है राजनीति में सक्रिय होने लगता है। वह अपने आप को योग्य समझने लगता है कि राजनीतिक क्षेत्र भी महिलाओं के लिए हो सकता है, यहाँ पर भी महिलाओं को आना चाहिए। आज देश के आसपास जो महिला मुख्यमंत्री हैं वह उनकी लंबी सूची है, क्योंकि हम देखते हैं कि आज तक विभिन्न राज्यों की महिला मुख्यमंत्री रही हैं। इस कारण हमारी जो मुख्यमंत्रियों की सूची है बहुत ही लंबी हो गई है, जहां पर राज्यों की मुखिया के रूप में मुख्यमंत्री महिलाएं बनी हैं और उनमें से कई ने कई बार प्रदेश की बागडोर भी संभाली है। देश के प्रमुख राजनीतिक दलों के शीर्ष पदों पर महिलाएं आसीन हैं। तो हम देखते हैं कि बहुत सारे जो पद हैं वह राजनीतिक दलों के, उनके शीर्ष पर कौन है? महिलाएं हैं। महिलाएं ही उन राजनीतिक दलों का नेतृत्व कर रही हैं। इस प्रकार से यहाँ पर भी हमें देखने को मिलता है कि महिलाएं किस प्रकार से इस क्षेत्र में आगे आ रही हैं। देश की पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल सन 2007 में बनती है। तो इस प्रकार से राष्ट्रपति के पद पर और प्रधानमंत्री के पद पर महिलाओं के आने से महिलाएं भारत की प्रेरित होती हैं कि किस प्रकार से वह राजनीति में भी अपना प्रवेश कर सकती हैं और राजनीति भी उनके द्वारा की जा सकती है। और क्षेत्र में आना, वह रूढ़ियों को तोड़कर यदि आ रही हैं तो वह एक बहुत बड़ा परिवर्तन हमें भारतीय समाज में देखने को मिलता है, जहां पर परंपरागत भूमिकाओं से अलग भूमिका में महिलाएं दिखती हैं।
लेकिन राजनीति में महिलाओं की भूमिका का दूसरा पहलू भी है। दूसरा पहलू वास्तविक पहलू है, यथार्थ पहलू है। जब हम कहते हैं कि उनका आना पदों पर आना है, उनका आना अधिकारों का प्रयोग करना नहीं है। यानी कि पदों पर तो महिलाएं चुनाव जीत कर आ जाती हैं, लेकिन वह उस पद का जो सदुपयोग है, जो पद और अधिकारों का जो प्रयोग है, वह उनके द्वारा आज भी नहीं किया जा रहा। क्योंकि शिक्षा की स्थिति हमें कम होती हुई दिखती है। हम देखते हैं कि अधिकार जब व्यक्तिगत स्तर पर और पारिवारिक स्तर पर नहीं दिए जा रहे, क्योंकि समाज पितृसत्तात्मक है, तो इस आधार पर वह पदों पर आ जाती हैं, लेकिन उनके अधिकारों का प्रयोग महिलाओं के द्वारा आज भी नहीं किया जा रहा। तो हम कहेंगे राजनीति में महिलाओं की भूमिका का दूसरा पहलू भी है। भारतीय महिलाओं द्वारा इतनी उच्च उपलब्धियां हासिल करने के बाद जब हम देखते हैं राष्ट्रपति भी महिलाएं बन गई, प्रधानमंत्री भी महिलाएं बन गई, तो भारतीय महिलाओं द्वारा इतनी उच्च उपलब्धियों हासिल करने के बाद भी महिलाओं का शासन और नीति निर्माण प्रक्रिया में बहुत कम योगदान रहता है। यानी कि शासन और नीति निर्माण में आज भी वह पुरुषों से पीछे हैं, पुरुषों के बाद हैं और अपने अधिकारों का प्रयोग नहीं कर रही हैं। महिलाओं को महत्वपूर्ण राजनीतिक फैसलों से दूर रखा जाता है और प्राय उनके विचार जानने और यहाँ तक कि उनकी सहमति लेने का भी प्रयास नहीं किया जाता। महिलाओं के पद पर आसीन होने के बावजूद उनके जो राजनीतिक निर्णय हैं, राजनीतिक फैसले हैं, उनके पीछे कौन होता है? तो उनके पारिवारिक सदस्य होते हैं, पारिवारिक पुरुष सदस्य होते हैं। जैसे कि हम कह सकते हैं उनके पिता के द्वारा यह राजनीतिक फैसले लिए जाते हैं, उनके पुत्र के द्वारा राजनीतिक निर्णय लिए जाते हैं या पति की भूमिका इसमें होती है। तो इस प्रकार से चुनाव जीतना ही काफ़ी नहीं है, बल्कि राजनीतिक क्षेत्र में वास्तविक भागीदारी होना आवश्यक हो जाता है। क्योंकि आज भी भारतीय समाज क्या है, पितृ प्रधान है, पितृसत्तात्मक है और पिता को ही मुखिया परिवार में माना जाता है। तो इस प्रकार से निर्णयकर्ता कौन है, पिता ही होता है या पुरुष ही होता है, जिसका अर्थ है कि पिता का शासन यानी पितृ प्रधानता हमारे समाज में पाई जाती है। पिता का शासन या पिता को निर्णयकर्ता माना जाता है, अर्थात महिलाओं की तुलना में पुरुषों को ज़्यादा महत्व और ज़्यादा शक्ति देने वाली व्यवस्था भारत में देखने को मिलती है। तो हमने हमारे अध्याय में देखा कि समाज विविधताओं से भरा हुआ होता है, समाज में विभिन्न प्रकार के अंतर देखने को मिलते हैं और उन अंतरों के परिणाम स्वरूप समाज में विषमताएं या असमानताएं भी देखने को मिलती हैं। यह असमानताएं और विषमताएं अलग-अलग प्रकार की हो सकती हैं और यदि हम भारत के स्तर पर देखें तो भारत में तीन प्रकार की विषमताएं या असमानताएं देखने को मिलती हैं। पहली, लिंग के आधार पर असमानता, स्त्री और पुरुष की अधिकारों और भूमिकाओं में अंतर, और दूसरा जाति के आधार पर, और तीसरा धर्म के आधार पर विषमता।
हमने देखा कि लैंगिक असमानता क्या है, लैंगिक आधार पर भारत में किस प्रकार से महिला और पुरुष में समानता नहीं पाई जाती, उनको जो है अलग-अलग कार्य पहले से निर्धारित कर दिए जाते हैं और यह जन्म आधारित नहीं होता बल्कि समाज की अपनी रूढ़ियां और परंपराएं इन भूमिकाओं को निर्धारित करती हैं, जिसके आधार पर समाज में लैंगिक विभाजन पाया जाता है। हमने श्रम विभाजन की बात की, हमने लैंगिक आधार पर श्रम विभाजन भी भारत में देखा है, जहां पर महिलाओं के द्वारा कार्य करने पर भी उनके कार्य को मूल्यवान नहीं समझा जाता और पुरुष को सदैव प्रधानता दी जाती है। इसके पश्चात में हमने देखा सार्वजनिक मामलों में महिलाओं की भागीदारी भारत में बहुत ही कम है, लेकिन धीरे-धीरे यह बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। जब हम नारीवादी आंदोलनों की बात करते हैं, उनके परिणाम स्वरूप समाज में परिवर्तन आ रहा है, लेकिन यह परिवर्तन भी बहुत बड़े पैमाने पर नहीं दिख रहा। मिलते हैं इस अध्याय के अगले भाग में। धन्यवाद।